Everybody, today we will discuss about the magnetism. So magnetism is a property of a magnets. आज हम Magnet के बारे में पढ़ेंगे और ये प्रॉपर्टी होती है Magnet की। Magnet क्या होता है? Magnet एक सब्सटेंस है जो कि अट्रैक्शन पावर रखता है और डायरेक्टिव प्रॉपर्टी होती है। ये कई तरीके होते हैं, नेचुरल भी और जो है artificial भी। इसे इस तरह देख सकते हैं आप, इसे आप इस तरह देख सकते हैं जैसे Magnetism है यहाँ पर। ये Magnet अगर मैं बनाऊँ यहाँ पर, तो Magnet अगर मैं बनाया तो इसकी प्रॉपर्टी होती है अट्रैक्शन, यानी ये हर जगह से अट्रैक्ट करता है और ये डायरेक्शन दिखाता है north to which move from north to south. इसके बारे में हम पढ़ेंगे। ये प्रॉपर्टी जो है, यानी Magnet क्या होता है और उसके बारे में प्रॉपर्टी। ये artificial भी होता है और नेचुरल भी। अगर नेचुरल है तो artificial की ज़रूरत ही क्यों पड़ी? नेचुरल यानी कि अपना आप वर्ल्ड में हमें मिलता है, फिर हम artificial क्यों बनाते हैं? आर्टि नेचुरल इसलिए मिलता है तो भाई वो फ़ायदे की बात है, फ्री में मिल जाता है। मगर artificial हम इसलिए बनाते हैं क्योंकि ये एक तो हमारी अपनी कन्वीनियंस, अपने जिस तरीके से हमें फ़ायदा रहे उस शेप में नहीं मिलता और इसकी स्ट्रेंथ जो होती है कम होती है, यानी कि natural Magnet की आप कम कर सकते हैं, artificial की आप बढ़ा सकते हैं कितनी भी ज़्यादा, ये आप पे डिपेंड करता है। तो इस तरीके से हम बना सकते हैं। ये artificial Magnet है। मेनली ये चार तरीके ज़्यादा मेन कहते हैं प्रसिद्ध है या it is very much familiar और you can it's very fame. चार तरीके बार मैग्नेट्स, बार Magnet यानी कि एक तरीके से आपका, जैसे मैं बना रहा हूँ यहाँ पर, आपका क्यूबॉइड फॉर्म में भी रहता कई बार, ये क्यूबॉइड फॉर्म में बना दिया आपने इस तरीके से रेखा, तो इसे बार Magnet बोलते हैं। इसमें एक साइड नॉर्थ पोल होता है, एक साउथ पोल होता है। मैग्नेटिक नीडल यानी कि आप एक नीडल रहती है, उसमें एक बार एक Magnet लगा होता है और इससे हमें Magnet की डायरेक्शन दिखाने, यानी कि डायरेक्शन जो है नॉर्थ टू साउथ डिफाइन करने के लिए उसे मैग्नेटिक नीडल यूज़ करते हैं। यानी कई बार हम इसे डिफाइन करने ये ज़्यादातर मैप्स में जैसे हम करते हैं, जैसे आजकल तो गूगल मैप से आप डिफाइन कर सकते हैं। पहले हम मैप में रखते थे और मैग्नेटिक नीडल रख के नॉर्थ टू साउथ जैसे अर्थ के जो है ये डायरेक्शन दिखाता है। जैसे कि आप ये कह सकते हैं ये अर्थ है, अर्थ का जो नॉर्थ पोल है और साउथ पोल है, ये हर बार अगर आप इसे फ्रीली छोड़ दें तो ये डायरेक्शन नॉर्थ टू साउथ ही दिखाता है। एग्जैक्टली आप ये जैसे ये नॉर्थ मतलब नॉर्थ पोल और साउथ पोल है, इससे कुछ एंगल पे है, जैसे नॉर्थ एंड साउथ।
तो मैप में रखते थे और ये दिखाते तो हमें उससे पता चल जाता हम यहाँ पर हैं वर्ल्ड में। तो अब तो आजकल गूगल मैप में आप देख सकते हैं, आप पता लगा लेते हैं भाई गूगल मैप में कहाँ है। पहले इसी को ही यूज़ करते हैं, गूगल मैप भी इसी को यूज़ करता है Magnet नीडल्स को। और मतलब ये ऑटोमेटिक जो है कंप्यूटिंग उससे करके वेल लॉन्गिट्यूड और लेटीट्यूड करके फिर आपकी लोकेशन डिफाइन करता है। फिर आता है horse shoe magnet. Horse shoe magnet जो होता है वो हॉर्स की तरह, शू की तरह होता है, ये इस तरीके, और ये बहुत ही बहुत ज़्यादा यूज़ होता है। ये इसलिए होता है, एक तो ये हॉर्स शू होता है, it's a very powerful magnet, और इसका Magnetism आसानी से ख़त्म नहीं। हॉर्स शू ऐसी होता है, एक साइड नॉर्थ और एक साइड साउथ। तो ये बहुत ही ज़्यादा आपको डिवाइसेस के अंदर मिलेगा। ये बहुत इम्पोर्टेंट ये कहते हैं artificial Magnet बनाते हैं। फिर एक बॉल एंडेड Magnet, ये Magnet जो है ये बहुत ही रेयर रखी है इसमें। इवन मैंने भी कभी इसे देखा नहीं है, मतलब लैब में या काफ़ी टाइम से, मतलब मैंने अपनी लाइफ में देखा ही नहीं ये कभी क, और ये बनता कैसे, ये ऐसी बार Magnet रहती है और लास्ट में स्फेयर की तरह रहते हैं, फिर बॉल लगी रहती है, one is north and south. ये बहुत ही कम यूज़ होता है, सबसे ज़्यादा यूज़ होता है वो हॉर्स शू Magnet या फिर बार Magnet यूज़ करते हैं। Magnet नीडल भी कम ही यूज़ होता है, मगर सबसे ज़्यादा यूज़ होता है हॉर्स शू Magnet होता है, क्योंकि पावरफुल Magnet होता है और Magnetism इसमें ख़त्म नहीं होता। अब इसके बारे में आप properties जो है Magnetism की ये पढ़ेंगे। सबसे ज़्यादा जो अट्रैक्शन पावर होती है वो इसकी इसकी पोल्स होती है। पहली property, it is from from north to south, north to south निकलती है और ये इधर से रेस निकलती है, ये दिखती नहीं है। और हम देखते कैसे, Magnet नीडल को रखा, जैसे मैं पेन से डिफाइन करता हूँ, मतलब इस कैप से इधर Magnet नीडल है तो इसे ऐसे रखता जाऊँगा रखता जाऊँगा और ये इसकी डायरेक्शन दिखाएगा। ये ह्यूमन बीइंग को दिखाई नहीं देती है, तो ये नॉर्थ टू साउथ जाती है। फिर ये डायरेक्टिव प्रॉपर्टी डिफाइन होती है, it is from north to south जाती है। फिर इसका नेक्स्ट प्रॉपर्टी है इसकी कि अगर लाइक पोल्स हैं, जैसे कि आपका लाइक पोल आप ये कह सकते हैं, एक बार Magnet मैंने इधर रखा और एक बार इधर रखा, अगर आप लाइक पोल रखेंगे सामने तो ये करेंगे रिपेल करेंगे, या नॉर्थ रखें या फिर साउथ रखें। मगर अगर नॉर्थ पोल की जगह आप साउथ रखें तो ये अट्रैक्ट करेगा, अट्रैक्टिव प्रॉपर्टी, और अगर इसे सेम पोल्स रहेंगे तो it repel each other. तो और तीस फिर इसकी प्रॉपर्टी आती है कि अगर बार Magnet आपना है तो अगर आप इसे सिंपल आयरन बार पे लेके जाएं, this is an iron bar, suppose this is iron, iron bar and this is magnet, suppose this is magnet तो Magnet जैसे ही आप इसके पास लेके जाएँगे तो ये अट्रैक्ट करने लगेगा। इसे बोलते हैं मैग्नेटिक इंडक्शन। मैग्नेटिक इंडक्शन, इसे मैग्नेटिक इंडक्शन कहते हैं कि ये जैसे इसके पास लेके जाएँगे तो ये अट्रैक्ट करने लग जाएगा। तो इस प्रॉपर्टी को मैग्नेटिक इंडक्शन कहा जाता है। ये इस तरीके से होता है कि अगर हम नॉर्थ पोल ले लेके जाएँ इधर, ये नॉर्थ पोल है तो यह ऑटोमेटिक साउथ पोल बन जाता है और ये इसे अट्रैक्ट करने लगता है। अगर हम साउथ पोल लेके जा रहे हैं तो ऑटोमेटिक ये क्या बनता है, इंड्यूस करके नॉर्थ पोल बनाते हैं और ये इससे अट्रैक्ट करने लगता है। तो इसकी properties हैं ये। फिर इसमें आप इसके बारे में ये इसके कुछ टर्म्स हैं वो डिफाइन करने, that means पोल। जो पोल क्या होता है, यानी कि एक नॉर्थ पोल एक साउथ पोल, एक नॉर्थ पोल होता है और एक साउथ पोल होता है हर एक Magnet में। और इसे आप जितनी बार भी डिवाइड करें, अगर मैं इस तरह से डिवाइड करूँगा तो ये क्या बन जाएगा, ये साउथ और ये नॉर्थ बन जाएगा। तो ये हर बार एक तो पेयर में एग्जिस्ट करता है, जितनी बार हम तोड़ेंगे ये पेयर में ही बनेगा। इसकी खास बात यही है। मैग्नेटिक फील्ड यानी इसमें एक मैग्नेटिक फील्ड की प्रॉपर्टी है। मैग्नेटिक फील्ड यानी कि फील्ड जहाँ से निकल रहा है उसे बोलते हैं मैग्नेटिक फील्ड प्रॉपर्टी। ये कहेंगे आप magnetic, magnetic field. Magnetic field यानी कि यहाँ से जो फील्ड निकल नॉर्थ से साउथ, ये अगर इक्वल निकल रहा है तो इसे यूनिफॉर्म बोलेंगे, यूनिफॉर्म मैग्नेटिक फील्ड अगर यहाँ से देखें। और अगर ये यूनिफॉर्म नहीं निकल रहा है यानी कि इक्वल नहीं निकल रहा है, कहीं पे कम है कहीं पे ज़्यादा है, तो उसे क्या कहेंगे, it is non uniform. Uniform की खास बात ये कह सकते हैं आप, इसमें जहाँ पे क्राउडेड रहेंगी फील्ड, यानी ये जैसे नज़र आ रही है ये क्राउडेड यहाँ पे ज़्यादा है और ये थोड़ी दूर दूर होती चले जाएँगी, तो यहाँ पे Magnetism ज़्यादा होगा, जहाँ दूर होगी वहाँ पर ये कम होगा। और इसे एक पॉइंट से यानी ये लाइन आपस में कभी भी एक दूसरे क्रॉस नहीं करेंगे, ये आपको ध्यान रखना है, क्योंकि अगर ये क्रॉस करें तो एक ही पॉइंट पे दो डायरेक्शन आ जाएंगी मैग्नेटिक फील्ड की, जो कि पॉसिबल नहीं होता। तो कभी भी लाइन जो होती है मैग्नेटिक लाइन पास पास तो आ जाएंगी मगर क्रॉस नहीं करेंगी। दूसरी बात आती है आपकी इसमें एक्सिस। एक्सिस यानी कि ये जो सेंटर पर लाइन ज्वाइन कर रही है नॉर्थ टू साउथ, इसे एक्सिस कहा जाता है। और इसका इक्वेटर जो मैग्नेटिक इक्वेटर है, मैं इसे लिखता हूँ इस तरीके से, ये बार Magnet है आपका। सपोज यहाँ मैंने स्फेरिकल में बना दिया, this is magnetic, magnetic एक्सिस, और इसका जो पोल होगा सेंटर से क्रॉस होगा, that is called magnetic equator, इसे इक्वेटर बोला जाता है। These are known as the magnetic, ये पोल और these are, these are poles. एक नॉर्थ पोल होगा और एक साउथ पोल होगा। फिर मैग्नेटिक लेंथ, यानी कि यहाँ से यहाँ तक जो उसकी लेंथ है, this is known as magnetic length, जो यहाँ से यहाँ तक है मैग्नेटिक, मैग्नेटिक लेंथ इसे कहा जाता है। ये इसकी properties हैं और इसे आप याद करें जिससे आप Magnet के बारे में अच्छे से समझ।
आज के लिए बस इतना ही, और जिन्होंने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है सब्सक्राइब कर दें, शेयर करें और लाइक करें, जिससे कि मेरे आने वाले वीडियोस के अपडेट्स उन्हें मिलते रहें। Thank you.